आपने जो इतना बड़ा स्टेप लिया कि नौकरी छोड़ दी और फुल टाइम, इसमें क्या प्लान है आपका जिससे समाज को फ़ायदा हो रहा है, वो भी ज़रूर हमारे दर्शकों को बताएं और उससे लोग, दूसरे लोग भी हमारे समाज के एक प्रेरणा लें और उस काम को उस तरीके से कुछ करने की कोशिश करें।
जी। देखिए रतन जी, देखिए प्रेरणा तो उन लोगों से ली जाती है जो वाकई प्रेरणा के काबिल हों। ये तो आपका बड़प्पन है। मैंने अभी भी आपसे वही बात की कि आपने इस काबिल समझा कि आपके स्टूडियो में बैठ कर के मैं आपसे ये दो बात कर रहा हूँ, आप हमारी जो वार्तालाप हो रही है। दरअसल मैंने अभी क्या बताया कि हम समाज सेवा के लिए निकल पड़े। आज देश के अंदर में आ, मेरे पास उसके आ, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं अपना उसका प्रूफ तो है नहीं कि हाँ वाकई इतने हैं, लेकिन जानकारी के अनुसार बता रहा हूँ मैं, जो मुझे जो पता है कि देश के अंदर में उनतीस लाख संगठन <laughs> S C S T O B C के बहुजन समाज के उनतीस लाख संगठन काम कर रहे हैं, लेकिन हम जानते कितनों को, ये मायने रखता है।
बहुजन समाज के। जी जी।
यदि मैं घर से निकला और मैंने एक राष्ट्रीय अध्यक्ष ना, नाम लगा करके एक बोर्ड टांग लिया, बाहर एक बोर्ड लगा लिया राष्ट्रीय अध्यक्ष फलां संगठन फलां संस्था या ट्रस्ट ये जो भी ई टी सी, लेकिन मुझे बता दीजिए सिवाय आ, समाज को तोड़ने के या सिवाय पैसे की बर्बादी के आप कुछ और कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं। यदि सभी मिल करके, यदि देश के अंदर में उनतीस लाख संगठन काम कर रहे हैं या उनतीस लाख संगठन है, तो एक बॉडी में यदि हम ये मानते हैं कि देश के अंदर में उनतीस लाख संगठन काम कर रहे हैं और यदि एक बॉडी में नौ या दस मेंबर आप मान सकते हैं, तो इतना तो कह ही सकते हैं कि बाकी छोड़ दीजिए कि उसकी संगठन की या संस्था की बॉडी के जो दस मेंबर हैं वो एक्टिव हैं, या फिर अगर उसे और हम अगर छोटा ही करें तो इसे और भी छोटा कर दीजिए। हम ये कह सकते हैं कि देश के अंदर यदि उनतीस लाख संगठन काम कर रहे हैं तो आप उसकी बॉडी को या उसके मेंबर को या उसके पदाधिकारी को छोड़ दीजिए, देश के अंदर में उनतीस लाख जो एज ए अध्यक्ष वो काम कर रहे हैं, उन्हें ये कह सकते हैं वो किसी न किसी रूप से एक्टिव हैं, काम करना चाहते हैं। यदि वो लोग इकट्ठा होकर के उनतीस लोग भी एक साथ इकट्ठा होकर के एक राज्य में काम करें तो मेरे ख्याल में परिवर्तन हो सकता है।
आ, सर इसी पे आ, मैं ये थोड़ा सा एक बात रखना चाह रहा हूँ। मैं बहुत कड़वी भाषा का इस्तेमाल भी करता हूँ कई बार।
ज़रूर, बिल्कुल स्वीकार होना भी चाहिए।
मैं कुछ नाम गिना रहा हूँ आपको, अपने बहुजन के जो बड़े नाम हैं, जो अपने आप को बड़ा सोशल रिफॉर्मर कहते हैं, आर्थिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर, सामाजिक तौर पर, ठीक है।
जी। हम्म। हाँ, बिल्कुल कहिए आप, क्योंकि हम बहुजन समाज के मंच पे काम कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो बिल्कुल होना चाहिए।
उसमें MAYAWAti जी हैं।
जी।
MAYAWAti जी के जो फादर थे एक सरकारी नौकरी में थे, क्लर्क शायद रहे थे या फोर्थ क्लास की नौकरी थी।
जी। जी। जी।
अभी जो लड़का CHANDERSHEKHar आज़ाद है, उनके फादर हेडमास्टर
जी, जी, जी।
सोशल मीडिया से हमें पता लगा है।
जी।
और उदित राज हैं जो आईआरएस बने, WAMANMESHRAM हैं, उधर बाबा साहब के पोते हैं प्रकाश राव AMBEDKAR या परपोते हैं RAJRATANAMBEDKAR, उनकी पूरी फैमिली कोई ना कोई संगठन चला रही है, चाहे धार्मिक रूप में या राजनीतिक रूप में।
जी। जी। जी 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 हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी।
इससे पहले अगर बैकग्राउंड में जाएं तो बीपी मौर्य एक बहुत बड़ा नाम थे, ठीक है।
बहुत बहुत कुछ हो जाता है, बिल्कुल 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 जी।
मैं, मुझे तकलीफ जो होती है, मेरा जो कड़वा जो भाषा होता है वो इसलिए होता है कि मुझे वो तकलीफ होती है अंदर से। इनमें से मैं समझता हूँ कि अगर इनकी वाकई में इनके सारे खर्चे और ए से लेके जेड तक की कहानी को अगर निकाला जाए तो इनमें से कोई सौ करोड़ से कम का आदमी नहीं बना।
हम्म
और ये सौ करोड़ के आदमी बने तो किससे बने? क्या इनका बैकग्राउंड इंडस्ट्रियलिस्ट का है?
हम्म हम्म
क्या इनका बैकग्राउंड इतने बड़े फार्मासिस्ट थे कि इनके पास में सैकड़ों एकड़ जमीन थी जिसकी वजह से इनके पास इतना पैसा था, या इनकी कोई फैक्ट्री थी, या इनको पैदाइशी विरासत में कुछ मिला था?
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो सौ सौ करोड़ या इतने करोड़ों में जो खेल रहे हैं वो किसका पैसा है? समाज का पैसा है। लेकिन अलग अलग संगठन चलाने की वजह से,
हम्म हम्म, जी बिल्कुल।
एक जगह ना होने की वजह से ये समाज का नुकसान कर रहे हैं मेरे हिसाब से।
जी। जी बिल्कुल। हाँ बिल्कुल।
मुझे नहीं पता आपके हिसाब से, हो सकता है आप किसी संगठन से इनके सॉफ्ट हो या उनको थोड़ा पसंद करते हो, उस बात को मैं नहीं जानता हूं।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
अगर ये एक जगह नहीं आते हैं तो जो समाज, चाहे उनको जैसे MAYAWAti जी हैं या जाटव जाति से आती हैं या CHANDERSHEKHar जाटव चमार जाति से आते हैं या उदित राज खटीक समाज से आते हैं, WAMANMESHRAM ओबीसी, जो जिस जाति से आते हैं उस जाति के लोग उसका भक्त बन जाते हैं।
जी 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 जी। जी।
उनको कोई समाज से मतलब नहीं है, या चाहे वो अखिलेश यादव हों, यादव हैं तो यादव उसके पीछे भक्त बन जाएगा।
हम्म हम्म
तो जब ये समाज का काम नहीं कर रहे तो इनको वो जो हमारा समाज जो अपनी मेहनत का मजदूरी करके दस दस रुपए का सौ सौ रुपए का चंदा इनको देता है, जिससे ये आज एक ऐशो आराम की जिंदगी जीते हैं, बंगलों में चलते हैं, बड़ी गाड़ियों में चलते हैं, अपने प्राइवेट बाउंसर तक रखते हैं।
हम्म हम्म हम्म,
जब तक सांसद नहीं बनता तब तक तो सुरक्षा नहीं मिलती ना, सरकारी सुरक्षा तो जब ही मिलती है एमएलए या सांसद बनने के बाद।
जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म
फिर भी मैं देखता हूं कि बॉडीगार्ड चलते हैं, क्या वो बिना पैसे के आते हैं?
हम्म
क्या वो समाज का पैसा उसमें खर्च नहीं होता है? ये सब जो एक लग्जरी लाइफ का जो जीवन शैली बन जाता है, इसको किस तरह देखते हैं?
बिल्कुल होता है। हम्म हम्म
ये समाज का नुकसान के रूप में देख रहे हैं या फायदे के रूप में देख रहे हैं? अगर अगर इनको समाज की पीड़ा है तो एक जगह आने में क्या दिक्कत है भाई? आप कोलैबोरेशन तो कर सकते हैं, संगठन अलग अलग चला लीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये समाज को ये बात समझ क्यों नहीं आती? जब मैं इन लोगों पे ये सवाल करता हूं ना, तो मेरे चैनल को जो जिसका भक्त होगा ना, इनमें जितने नाम गिनाए वो कल ही अनसब्सक्राइब कर देगा, मैं परवाह नहीं करता हूं।
हाँ देखिए
जो सवाल जायज है, जो जिससे मेरे समाज का नुकसान हो रहा, आज एक एफआईआर नहीं करा सकते।
हम्म हम्म
KANSHIRAM साहब के जमाने में पहले तो ऐसी नौबत नहीं आती थी किसी पे बहुत बड़ा उत्पीड़न, साहब के आने के बाद और साहब की मूवमेंट के बाद काफी उसमें ग्राफ कमी आई थी, लेकिन आज एक आप एफआईआर नहीं करा सकते हैं।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। देखिए
मैं डेली यही केस हैंडल करता हूं एट्रोसिटी के, हर हफ्ते में एक दो केस हैंडल करता हूं।
देखिए गौतम रत्ना जी, सबसे पहले तो हमें ये बात जाननी पड़ेगी बाबा साहब ने जब संविधान तैयार हुआ, देश आज़ाद होने के बाद जब हमारे देश में संविधान लागू हुआ, तो सबसे पहले तो मैं किस जाति से इसको कोई मायने नहीं, उन्होंने संविधान में सिर्फ दो शब्द लिखे हुए हैं, जैसे हिंदी में अनुसूचित जाति कहते हैं और अंग्रेजी में शेड्यूल कास्ट कहते हैं।
जी। हम्म।
और अनुसूचित जाति में वो सब आ जाते हैं जिससे हम अपने अपने स्तर पे जिस भी जाति का समझते हैं, उन्होंने उस जाति को वहाँ ख़त्म किया। एस सी और एस टी जो शेड्यूल ट्राइब थे, जितने भी देश की आ, मतलब पहाड़ी जातियाँ, उन्होंने उसमें एस टी में रखा। वो भी उसके बीच में उसमें कितनी जातियाँ आती वो उन पर डिपेंड करता। बाबा साहब ने तो ये नहीं कहा, संविधान भी हमारा इस बात को नहीं कहता, और हमारे जितने भी मिशन मिशनरी है जो सही चल रहे हैं वो भी इस बात को नहीं कह रहे। जो सवाल आप करें वो सवाल आपसे पहले एक हज़ार बार मेरे मन में आता है। जब देश के अंदर में, देखिए मुझे वो बात कहनी नहीं चाहिए, लेकिन चूंकि हम बात देश के उन आ, मतलब जो उस पीड़ा पे कर रहे हैं जो समाज में कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपके अंदर भी है और मेरे अंदर भी है और घटित भी है, जो ज़मीन स्तर पर दिखाई भी दे रहा। मैं ये कह रहा हूँ कि जब देश में यदि CONGRESS पार्टी में, भारतीय जनता पार्टी में, समाजवादी पार्टी में, बहुजन समाज पार्टी में, देश की किसी भी पार्टी में किसी भी धर्म विशेष का व्यक्ति है, सब अपने अपने हिसाब से काम कर रहे हैं, सब किसी न किसी पार्टी को समर्थन कर रहे हैं। ये ऐसा तो नहीं है कि भी अपर कास्ट का हर आदमी CONGRESS को सपोर्ट कर रहा है, ऐसा भी नहीं है कि आ, क्या बोलते हैं कि हर अपर कास्ट का इंसान भाजपा को सपोर्ट कर रहा है या सपा को, किसी भी पार्टी को नहीं कर रहा।
जी। हम्म।
लेकिन यदि ऐसा रहा होता तो 2007 में उत्तर प्रदेश के अंदर में पूर्ण बहुमत से बहन जी का जो बहुजन समाज पार्टी की वो सरकार ना बनती।
जी।
हमें सबसे पहले देखिए विजय जी, हमें सबसे पहले क्या है, हमें अपनी कर्म, हमारे हमारी जो कार्यशैली है हमें उस पर ध्यान देना पड़ेगा। पब्लिक ने 2007 में बहुजन समाज पार्टी को देश के राज्य की सभी जातियों ने, चाहे थोड़ा या ज़्यादा, सबने अपने अपने सहयोग देकर के पूर्ण बहुमत से 25 साल के बाद में, राजनीति में इतिहास है ये उत्तर प्रदेश का कि 25 साल बाद में पहली बार बहुजन समाज पार्टी की पूर्ण रूप से पूर्ण बहुमत के साथ में सरकार आई थी। ठीक है, यदि उन्होंने उस सरकार को वहां चुन करके भेजा, जाति के आधार पर तो नहीं भेजा, आपकी कार्यशैली देख करके भेजा। आज वो कार्यशैली कहाँ, वो ग्राफ कहाँ, वो जनाधार कहाँ है, ये सोचना मुझे पड़ेगा। यदि मैं पार्टी का मुखिया हूं तो ये मुझे देखना पड़ेगा कहाँ कमी रही है। और जिस जिस सवाल की आप बात कर रहे थे कि भाई हम जाति में लड़ते, उससे पहले आप ये देखिए कि जब समाज के बीच में जो आप एफआईआर की बात कर रहे थे, मैं चाहे जिस भी पार्टी से जुड़ा हूँ, बाबा साहब ने वो बात कही थी कि यदि बात देश के हित की आई थी तो मैं सबसे पहले भारतीय हूँ, लेकिन यदि बात समाज की पीड़ा कहती है, समाज पर अत्याचार की, तो मैं फिर अपने समाज का सबसे पहले हूँ।
लेकिन यहाँ तो ऐसा होते हुए नहीं दिखता। अगर कोई बहुजन समाज पार्टी का कार्यकर्ता है, उसके ऊपर अत्याचार हो गया, कास्ट एट्रोसिटी हुई या किसी तरह का, तो वहां भीम आर्मी वाले सपोर्ट करने नहीं जाएंगे। जहां पर भीम आर्मी के साथ हो गया वहां बसपा वाले सपोर्ट करने नहीं जाएंगे।
दरअसल इसी बात को तो खत्म करना पड़ेगा।
तो समाज पहले होना चाहिए, राजनीति पहले होनी चाहिए?
समाज पहले होना चाहिए, राजनीति बाद में, क्योंकि आप समाज के बलबूते तो वहां पहुंच रहे हैं।
और लग्जरी गाड़ियों में आप किसके भरोसे भी घूम रहे हैं? उन्हीं के भरोसे। देखिए, मैं ना तो बहुजन समाज पार्टी के किसी लीडर का वो रहा हूँ, समर्थक रहा हूँ।
हम्म।
बेशक मैं कल कहा था भाई मैं समाज का मतलब पार्टी का समर्थक रहा हूँ, लेकिन जो फिलहाल वर्तमान में जो चल रहा है, हम किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करते, क्योंकि मैं भी एक जिम्मेदार हो जाता हूँ। और दरअसल अगर आप उस बात में आएंगे तो मुझे भी ये कदम बहुत निराश होकर के उठाना पड़ा। उससे पहले ऐसे कितने संगठन करता है, ऐसे कितने मतलब जो सामाजिक सोशल वर्कर हैं जिनसे मिले बैठ कर कर, ये जो मैं आपसे आज बात इस स्टूडियो में आपके पास कह रहा हूँ, वो बात मैंने उनके उससे पहले रखी कि भाई एक साथ जब आपको भी वही काम करना, मुझे भी वही काम करना, तो क्यों ना एक साथ आकर के एक छत्र के नीचे काम किया जाए।
हम्म।
लेकिन विडंबना देखिए, हमें तो बात की बात छोड़ दीजिए, जो पार्टी में चाहिए सबसे पहले मुझे कहना नहीं चाहिए, रामविलास पासवान जी हमारे बीच में नहीं है आज, चाहे तो रामविलास पासवान जी रहे हैं, लालू प्रसाद यादव जी रहे हैं, आखिर तो मतलब जो बहुजन समाज से आते हैं, चाहे तो WAMANMESHRAM रहे हो, चाहे बहन जी रही हो, ठीक है, या देश के जितने भी बड़े बड़े लीडर रहे हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी में, जिस समय दलित समाज के ऊपर अत्याचार होता है, उनमें से ना तो किसी का एक भी कमेंट आता है और ना ही वो कभी एक छत्र के नीचे आकर खड़े हो, आपने कभी नहीं देखा होगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
ये विडंबना, जब हमारे बूढ़े बड़े बुजुर्ग, जिन्हें हम कहते हैं कि हमारे बड़े बुजुर्ग जो हमें शिक्षा देंगे, वही तो बच्चे आगे लेंगे ना, जब पार्टी में जो लोग एक्टिव रहे हैं, ना पड़ेगा।
हम्म। और सुख सुविधाओं का भी त्याग करना पड़ेगा सर मेरी तरह, जैसे पसीने में बैठे हैं आप यहाँ बड़े करेंगे।
बिल्कुल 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 जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका और आपके चैनल का सर, बहुत बहुत JAIBHIM, नमो बुद्धाय सर।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, धन्यवाद। मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारे चैनल को ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि हम इस तरह की कड़वी सच्चाई जिससे समाज का नुकसान हो रहा है उसको आप तक ला सकें। और ये बात अगर हमारे उन लीडरों तक भी पहुंचे, उसमें वो सुधार करें, तो हम उनका बिल्कुल तहे दिल से साधुवाद भी करेंगे, धन्यवाद भी करेंगे, उनकी तारीफ भी करेंगे अपने चैनल से।
जी बहुत बहुत धन्यवाद सर।
हमारे चैनल लाइक, सब्सक्राइब मत भूलिएगा।
बहुजन दस्तक को शेयर, देखना JAIBHIM, जय संविधान, धन्यवाद।
जय भारत, नमो बुद्धाय।
चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है। अगर आप बहुजन समाज में बाबा साहेब AMBEDKar और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं। खाता धारक गौतम रत्ना, खाता संख्या तीन एक छह नौ पाँच सात छह आठ छह पाँच एक, I F S C code S B I N शून्य शून्य छह शून्य तीन तीन छह, बैंक भारतीय स्टेट बैंक। आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
हमारे चैनल
Gautam films production and raw cinema को शेयर, देखना
लाइक, सब्सक्राइब मत भूलिएगा। Thanks.
धन्यवाद।
मैं गौतम रत्ना, गौतम फिल्म्स प्रोडक्शन में आपका स्वागत करता हूं। आप हमारे प्रोडक्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं as a film director, as a producer and actor and actress and editor and cinematographer also. और अगर आपको फिल्म से रिलेटेड कुछ भी प्रोजेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेटअप है, जिसमें फिल्म कैमरा है, शूटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है, सारा ए टू जेड एक ही जगह पर आपको हमारे यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर nine eight one double zero eight five seven one four और eight five one triple zero five seven one four. हमें मेल भी कर सकते हैं Gautam films production at the rate Gmail dot com पर। धन्यवाद।